Welcome to Examguts. Examguts में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो देखिए, झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2021 28 तारीख के दिन में ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और आपका आवेदन 23 जनवरी 2022 से लेकर के 22 फरवरी 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। लेकिन हम आपको ये बताएंगे इस वीडियो में कि इसमें भी जो है झारखंड से बाहर वाले यानी Other State वाले Apply कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, या फिर इसमें क्या टर्म एंड कंडीशन है, डिप्लोमा कहाँ से होना चाहिए, टेंथ कहाँ से होना चाहिए, BTech वाले Apply कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, ये सारा चीज़ हम डाउट क्लियर कर देंगे आप लोगों का एक ही वीडियो में। तो देखिए, सबसे पहले जो है ये ऑनलाइन आवेदन तो आपका 23 जनवरी से शुरू होगा, लेकिन परीक्षा शुल्क मात्र एक सौ रुपया रखा गया है और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए पचास रुपया रखा गया है। और देखिए, ये तीन पोस्ट निकाला गया है, कनीय अभियंता विद्युत यानी जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, कनीय अभियंता सैनिक यानी जूनियर इंजीनियर सिविल और कनीय अभियंता यांत्रिक यानी जूनियर इंजीनियर मैकेनिकल। अब देख रहे होंगे आपको सीट, कनीय अभियंता विद्युत का जो टोटल सीट है 46 है और अनारक्षित और आरक्षित सबका बटा हुआ है। उसके बाद जो है कनीय अभियंता और सैनिक का एक सौ अट्ठासी है और कनीय अभियंता यांत्रिक का 51 सीट है। लेकिन ये भी बोला गया है कि यहाँ पे आपको लिखा हुआ है कि अन्य कोटिवार रिक्तियों की जो है संख्या वो घट बढ़ सकती है। तो अभी ये जो है वो अप्रबंधित को है, मतलब प्रोविजनल है। अब ये है कि आपको देखिए इसके क्वालिफिकेशन में तो यहाँ पे लिखा गया है न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता जो कि है कि मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से विद्युत में डिप्लोमा होना चाहिए, विश्वविद्यालय से भी चलेगा लेकिन डिस्टेंस मोड वाला नहीं चलेगा। और संबंधित शाखा में उच्च तकनीकी योग्यता धारित करने वाले अभ्यर्थी आवेदन देने के भी पात्र होंगे, यानी BTech वाला भी इसको Apply कर सकते हैं। और ग्रुप बी का नॉन गजेटेड पोस्ट है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ग्रुप बी का नॉन गजेटेड पोस्ट है। और कनीय अभियंता और सैनिक में भी है, मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से सिविल में डिप्लोमा संबंधित उच्च तकनीकी योग्यता आधारित वाले अभ्यर्थी भी आवेदन दे सकेंगे। यानी कुल मिला के कहा जाए तो BTech जो है वो एलिजिबल है, यहाँ पे BTech वाला भी Apply कर सकता है क्योंकि हायर क्वालिफिकेशन अलाउ है। उसके बाद मैकेनिकल में भी वही है, पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स है आपका, इसमें भी वही चीज़ लिखा हुआ है। यहाँ भी जो हायर अलाउ है इसलिए इसमें भी BTech Apply कर सकता है। अब बात आती है कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में और कहाँ क्या है, तो देखिए सबसे बड़ा जो झोल है झारखंड में वो यहाँ पे होता है। अभ्यर्थियों को न्यूनतम शैक्षणिक, देखिए सबसे बड़ी चीज़ जो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि उपयुक्त अनिवार्य अतिरिक्त अभ्यर्थियों को दसवीं कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान अनिवार्य होगा। परंतु यह है कि झारखंड राज्य की आरक्षण नीति से आच्छादित अभ्यर्थियों के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक या दसवीं कक्षा उत्तीर्ण होने संबंधी प्रावधान शिथिल रहेगा। यानी अगर आप रिजर्वेशन का लाभ लेते हैं, यानी झारखंड में आप बीसी से अप्लाई करते हैं, ईबीसी से अप्लाई करते हैं, एससी से अप्लाई करते हैं, एसटी से अप्लाई करते हैं और ईडब्ल्यूएस से अप्लाई करते हैं, तो आपको इन सभी कैटेगरी में झारखंड से जो है टेंथ करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। एक मिनट, कोई ज़रूरत नहीं है। आप कहीं से भी टेंथ कीजिए, कहीं से भी डिप्लोमा कीजिए। लेकिन अगर आपने जनरल से फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं और अगर आप झारखंड के ही रहने वाले हैं तो आपको टेंथ जो है झारखंड से होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, जनरल वाले कैंडिडेट ईडब्ल्यूएस में जो नहीं आते हैं उन्हीं के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए तो यहाँ पे है कि आप कहीं से भी कर सकते हैं। टेंथ अगर झारखंड से नहीं किया है आपने तो डिप्लोमा झारखंड से भले कर लिया हो लेकिन टेंथ झारखंड से नहीं किया हो तो not eligible for apply. ठीक है, अब चलते हैं हम Other State वाले के लिए। तो भैया Other State में आता है झारखंड के बगल में बिहार, जिससे कि पहले अलग होके झारखंड बना था, उसके बाद आता है यूपी। यही दो स्टेट के कैंडिडेट झारखंड में फॉर्म भरेंगे और एक वेस्ट बंगाल जो कि, तो ये तीनों स्टेट के कैंडिडेट ये ध्यान देंगे कि आप फॉर्म तभी अप्लाई कर सकते हैं जबकि आप टेंथ जो है झारखंड से किए हों। टेंथ आप अगर झारखंड में रह के पढ़े हों तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आप अगर झारखंड में पढ़े हैं, सीबीएसई से भी पढ़े हैं, लेकिन आपका स्कूल जो है झारखंड में होना चाहिए। अगर आप झारखंड एकेडमिक काउंसिल से नहीं, कहीं से भी पढ़ें, आपका शैक्षणिक संस्थान हर हमेशा झारखंड में होना चाहिए। Other State वाले तभी अप्लाई कर सकते हैं इस एडवर्टाइजमेंट के जेई पोस्ट के लिए। तो मैंने ये बता दिया आप लोगों को। अब देखिए, और अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अब अगर कोई और डाउट आपके पास होगा तो वो मैं बता रहा हूँ। एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा इसको इरेज कर लो।
तो ये अभी तक का था। और उसके बाद तो यानी झारखंड ने ऐसा इस बार नियम ही बना दिया है कि झार बाहर के स्टूडेंट को नहीं लेना है। और दूसरा बात यह है कि वहाँ के स्टूडेंट को भी खुद दिक्कत हो रहा है इस चीज़ से कि अगर वो लोग नहीं, वहाँ के जनरल कैंडिडेट हैं जो कि ईडब्ल्यूएस में नहीं आते हैं और उन्होंने अगर झारखंड से मैट्रिक नहीं किया कि अब देखिए मैट्रिक तो कोई आदमी कहीं से भी कर सकता है, क्योंकि उनके पास तो ऑप्शन है कि आप झारखंड से नहीं भी कर सकते हैं, अच्छा पढ़ाई के लिए, बेहतर पढ़ाई के लिए कोई दिल्ली से भी कर सकता है, कोई और से कर सकता है, लेकिन झारखंड ये मानने को तैयार नहीं है। दूसरा बात है कि आपका जो रिजर्वेशन है वो तो है 18 वर्ष एज जो है इसमें 18 से 18 से जो है पन, आपका जो है 35 है अनारक्षित के लिए और आर्थिक रूप कमज़ोर के लिए, उसके बाद सैंतीस है पिछड़ा वर्ग के लिए और अड़तीस और चालीस ये आपका सारा जी। अब बीटेक वाले कैंडिडेट भी थोड़ा ध्यान से सुन लें इस चीज़ को कि आप भी अगर आउटसाइडर हैं यानी झार Other State से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए भी वही होना चाहिए कि टेंथ जो है आपका होना चाहिए झारखंड से। आप डिप्लोमा बीटेक कहीं से किए हैं, झारखंड को उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपका टेंथ झारखंड से होना ज़रूरी है। और उसके बाद इसका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, स्थानीयता नीति, कौन सा सर्टिफिकेट बनाना है, कास्ट का कौन सा जो है कहाँ से बनाना है आपको, निवासी प्रमाण पत्र कब का, इसका मैं डिटेल डिस्क्राइब दूसरे वीडियो में करूंगा। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को, क्योंकि झारखंड से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ सबसे पहले हम ही दे रहे हैं इस चैनल पे। तो चलिए आपको इतना तो बता दिए, और उसके बाद इसका नेक्स्ट वीडियो और JSSC CGL का वीडियो जो है वो भी मैं अपलोड किया था। और सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि इस स्थानीयता और ये टेंथ पास वाला जो नियम है इसको लेकर के रांची हाई कोर्ट में केस भी हुआ है और उस केस को झारखंड सरकार जीतने के लिए यानी स्टूडेंट के आवाज़ को दबाने के लिए बहुत ज़्यादा खर्चा कर रही है, बहुत ज़्यादा जो है अपना दिमाग भी लगा रही है, क्योंकि पूर्व अटॉर्नी जनरल मुकुल रोहतगी को 26 लाख रुपया देके बुला रही है झारखंड हाईकोर्ट में एक दिन के बहस करने के लिए। तो ठीक है, लेकिन आप लोग स्टूडेंट लगे रहिए, जीत आप लोगों की होनी चाहिए, मैं ये भी आशा करता हूँ, क्योंकि ये नियम कहीं से भी अच्छा नहीं है, मुझे बहुत दुख हो रहा है इस नियम से भी। तो चलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो लाइक जरूर कीजिए।